नमस्कार, मैं Dr. Vipin Bansal vastu consultant। आज मैं आपको कुछ और ख़ास बात बताना चाहूँगा। मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि किस दिन कर्ज को नहीं लेना चाहिए, लोन नहीं लेना चाहिए और किस दिन कर्ज को उतारना चाहिए, लोन को उतारना चाहिए। आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके घर के अंदर पैसे आने के साधन कैसे बने। छोटे-छोटे उपाय आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव ला सकते हैं। आप अपने यहाँ पर छोटे-छोटे उपाय ज़रूर करके देखिएगा। आप नोटिस कीजिएगा कि जो बात मैं अपनी इस वीडियो में बता रहा हूँ, क्या वो चीज़ें आपके यहाँ है या नहीं है, और आपने अपने यहाँ पर क्या-क्या चीज़ें एज पर वास्तु और मेरे अपने अनुभव के अनुसार करनी चाहिए। आप अपने घर की उत्तर दिशा को चेक कीजिए। उत्तर दिशा में आपके यहाँ खिड़की है, दरवाज़ा है, ओपन एरिया है, तो उस एरिया को आपने नीट एंड क्लीन करना है, साफ सुथरा रखना है, खुला खाली रखना है। खिड़कियां हैं, दरवाजे हैं तो उनको हर रोज़ रूटीन में खोलना है। ऐसा करने से आपके यहाँ पैसे आने के साधन बन जाएंगे। उत्तर की दिशा में यदि आप सिर्फ पोछा लगाते हैं, फर्श की धुलाई नहीं करते, तो मैं कहना चाहूँगा कि आप वहाँ पर फर्श की धुलाई करना शुरू करेंगे तो भी आपके यहाँ पैसे आने के साधन प्लस हो जाएंगे। आपने अपना कर्ज उतारना है, लोन उतारना है, तो ये काम आप अपने यहाँ पर ज़रूर कीजिए। इसी के साथ आपको एक पॉइंट और बताना चाहूँगा मैं। आप अपने घर के साउथ ईस्ट जोन में, यानी अग्नि कोने में, दक्षिण पूर्व के कोने में आप अग्नि की व्यवस्था करें। आपके घर की रसोई अग्नि कोने में है तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है। यदि अग्नि कोने में आपकी रसोई नहीं है, आपकी किचन नहीं है, तो आपकी किचन कहीं किसी दूसरी दिशा में है, तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपने घर के अग्नि कोने में एक 100 वाट का बल्ब लगाएं या वहाँ पर एक दिया जलाएं। जब आप वहाँ दिया जलाएं तो दिया आपका तिल के तेल का या देसी घी का या सरसों के तेल का होना चाहिए। साउथ ईस्ट जोन में जब दिया लगाएं तो उस जोन में कालिस नहीं बननी चाहिए। जब दिया जलता है तो उसकी कालिस बन जाती है, वो कालिस आपने रूटीन में साफ़ करनी है। इसी के साथ आपने एक बात और ध्यान रखनी है, जब साउथ ईस्ट जोन में आप दिया लगाएंगे, जोत जलाएंगे, तो मेरा कहने का मतलब ये है कि सेफ्टी पॉइंट आपने ज़रूर देखना है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि आपका अपना drawing room south east zone में बना हुआ है और वहाँ आपने दिया लगा दिया है और आपके घर के अंदर चूहे हैं, तो कई बार वो जोत को खींचकर ले जाते हैं, तो उससे फायर होने के चांसेस बन सकते हैं। वो सावधानी आपने बरतनी है, वो जिम्मेवारी आपकी अपनी है। ये दो उपाय आप अपने यहाँ पर अपने घर में कर लेते हैं तो मेरा अपना मानना है कि आपके यहाँ पैसे आने के साधन भी प्लस हो जाएंगे और पैसे आएंगे भी। आप करके ज़रूर देखिएगा। छोटे-छोटे उपाय मैं हमेशा ही आपको बताता रहता हूँ।
आप मेरी वीडियो को एक बार नहीं, दो तीन बार रिपीट करके जरूर देखिएगा तो आपको सारी बातें प्रॉपर तरीके से समझ आ जाएंगी। आपको लगता है कि बंसल जी द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी सही है तो आप अपने यहाँ पर ये छोटे-छोटे काम जरूर कर सकते हैं। आप मेरी इस वीडियो को अपने सर्कल में शेयर जरूर कीजिएगा और मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक भी जरूर कीजिएगा। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर मैं एक और नए विषय पर वीडियो बनाऊंगा। आप भी चाहते हैं किसी स्पेशल एक विषय पर वीडियो बनाऊं तो आप मेरे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में मैसेज जरूर लिखें, मैं उस पॉइंट पर वीडियो बनाने की कोशिश जरूर करूंगा। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।